Hello everyone, I am Aditya Yadav watching the social Indian और आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे आपको जो मार्क्स अपडेट करने हैं DU LLB के पोर्टल पर या फिर पीजी एडमिशन के पोर्टल पर, पोर्टल पर, उसके बारे में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे और आपके सारे डाउट को यहाँ पर क्लियर करने की कोशिश करेंगे। बेसिकली मैंने यहाँ पर आपके पाँच या छह तरीके के डाउट्स को क्लियर करने की बात की है। क्या मार्क्स अपडेट करना मैंडेटरी है, लास्ट डेट कब है, फाइनल ईयर्स के रिजल्ट नहीं आए तो मार्क्स को कैसे अपडेट करें, परसेंटेज में फॉर्म में चाहिए तो आपके लिए सीजीपीए आप उसे कैसे बना सकते हैं, क्या डीयू स्टूडेंट्स के लिए वो जो फॉर्मूला दिया गया है सीजीपीए से परसेंटेज बनाने का उस उन्हीं के लिए एप्लीकेबल है, बाकी लोगों के लिए एप्लीकेबल है, और अगर मार्क्स हम गलत भर देते हैं तो क्या हो सकता है। But before that, this video is sponsored by Unacademy. Unacademy is India's biggest study online platform और आपने उसके बारे में सुना भी होगा। तो if you want to crack CLAT और Watch Topper Interviews और attend Live Classes and it is so hectic for you कि आप यहाँ पर लगातार चीजें नहीं कर पा रहे हैं, तो टेंशन मत लीजिए, उन्होंने आपके लिए और इजी बना दी है चीजों को और उन्होंने यहाँ पर Unacademy Plus का जो है वो सब्सक्रिप्शन यहाँ पर निकाला है। सबसे बड़ी बात यह है कि 99 रुपीज का ही वो सब्सक्रिप्शन है, तो आप चाहें तो वो जाकर ले सकते हैं। लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूँगा और Unacademy पर आप जाकर CLAT की तैयारी यहाँ पर करना चाहें तो कर सकते हैं। डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएँगी। चलिए तो आगे मैं बढ़ता हूं और बात करते हैं आपके मार्क्स अपडेट करने के बारे में। आप सभी लोगों ने स्कोर कार्ड देख लिया होगा, उसके बारे में और कट ऑफ के बारे में भी हम डिस्कस करते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन उससे पहले ये थोड़ा सा अर्जेंट आ रहा था, बहुत लोग queries पूछ रहे थे कि सर मार्क्स को अपडेट करना है लेकिन चीजें समझ में नहीं आ रही हैं, तो स्टेप बाय स्टेप उनके सभी queries को हम यहाँ पर चलिए टैकल करते हैं। सबसे पहली चीज तो ये थी कि क्या सर मार्क्स अपडेट करना मैंडेटरी है? जी हाँ, आपके लिए मैंडेटरी है मार्क्स को अपडेट करना। अगर आपने रजिस्ट्रेशन करते समय भी आपने मार्क्स भर दिए थे, still it is mandatory to update them again. आप दोबारा अपडेट कर दीजिए, भले आपको सेम चीजें भरनी पड़ेंगी लेकिन दोबारा से भर दीजिए। आप सभी लोगों को ईमेल या एसएमएस सभी को मिल गया होगा। दूसरी चीज, लास्ट डेट कब है जी मार्क्स अपडेट करने की? तो देखिए जी, no last date has been prescribed yet. University ने कोई प्रिस्क्राइब नहीं की है, बताई नहीं है कब लास्ट डेट होगी। तो हो सकता है जितना जल्दी हो उतना जल्दी भर दीजिए और अपनी टेंशन को खत्म कीजिए। ज्यादा टेंशन लेना सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। अगर लास्ट डेट मेंशन नहीं की गई है तो मैं ये मानकर चलूँगा कि पांच से सात दिन तो वो रहने वाली है, पर फिर भी भरोसा ना करें, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी उसे भर दें। अब तीसरी चीज ये कि जो फाइनल ईयर में है जी और उनके मार्क्स या अभी तो स्कोर आए नहीं है, एग्जाम्स ही हुए हैं, रिजल्ट अभी आया ही नहीं है, वो क्या कर सकते हैं जी? तो इसके लिए मैं आपको कहूंगा कि डीयू एडमिनिस्ट्रेशन को आप मेल डाल दीजिए, कंप्लेंट फाइल कर दीजिए या कुछ कर दीजिए, कुछ एक्शन जरूर ले लीजिएगा कि क्या किया जाए और उनके रिस्पॉन्स का इंतजार कीजिए। अगर वो रिस्पॉन्स दे देते हैं, मैक्सिमम केसेस में जो मैंने देखा है रिस्पॉन्स, एक दो लोगों का जो रिस्पॉन्स आया है वो आपके लिए ये रहा है कि अपने एग्रीगेट डाल दीजिए पिछले सेमेस्टर्स के, लेकिन वो भी आप तब तभी डालिएगा जब आपको मेल से रिस्पॉन्स मिल जाए, क्योंकि ये एक जनरल परसेप्शन, अगर मैं ये कह दूं कि यहाँ पर आप आप यहाँ पर एग्रीगेट डाल दीजिए और कल को यूनिवर्सिटी कुछ और कह दे तो आप मुझे ब्लेम करने लग जाएंगे। तो मैं नहीं चाहता कि आप मुझे ब्लेम करें, मैं चाहता हूं आप यूनिवर्सिटी को ब्लेम करें अगर कल को कोई दिक्कत आती है तो।
वैसे जब यहाँ पर इतनी ज्यादा चीजें क्लियर नहीं है, मैनर प्रिस्क्राइब्ड नहीं है, डेट मेंशन नहीं है, तो मुझे नहीं लगता इसमें कहीं भी कोई दिक्कत आनी चाहिए। वो सिर्फ ये देखना चाहते हैं कि आपके जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, 50% मार्क्स आपके जो ग्रेजुएशन में वो हैं कि नहीं है, वो ये देखना चाह रहे हैं, और कैटेगरी वाइज आपके लिए 45 है कि नहीं है। चलिए दिक्कत मत लीजिए, डीयू एडमिन स्टाफ को यहाँ पर कांटेक्ट कीजिए ईमेल से, या फिर आप फिजिकली जाकर भी वहां पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन फिजिकली से बेटर रहेगा कि आप ईमेल करें। कोरोना है, social डिस्टेंसिंग पूरा ध्यान रखें। चौथी चीज, मार्क्स जो है वो आपके लिए परसेंटेज फॉर्म में आप, आपको डालने हैं। पता नहीं क्यों यहाँ पर यूनिवर्सिटी ने आपके लिए सीजीपीए में मौका नहीं दिया। आजकल तो ज्यादातर स्कोर जो है वो सीजीपीए में आते हैं। चलिए परसेंटेज में डालने हैं तो वहां पर एक फॉर्मूला दिया गया है, 9.5 को मल्टीप्लाई कर दीजिए, और हमारा जो पांचवा डाउट है वो भी इसी से रिलेटेड है। 9.5 से मल्टीप्लाई कर दीजिए और आपकी सीजीपीए जो है परसेंटेज में कंट्रोल कन्वर्ट हो जाती है। लेकिन पांचवा डाउट ये कहता है कि ये जो फॉर्मूला दिया गया है क्या ये सिर्फ डीयू स्टूडेंट्स के लिए है? जी हाँ, ये सिर्फ डीयू स्टूडेंट्स के लिए है और उन्होंने ये चीज मेंशन नहीं की है, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए आपकी जो मार्कशीट है उसके पीछे सीजीपीए को परसेंटेज में कन्वर्ट करने के बारे में कुछ लिखा होता है और हर हर एक यूनिवर्सिटी के अलग अलग फॉर्मूला है जो अप्लाई होते हैं। तो आपकी यूनिवर्सिटी के लिए जो फॉर्मूला अप्लाई होता हो उसको मल्टीप्लाई करके कई जगह 9.6 लगता है, कई जगह 9.5 लगता है, अलग अलग चीजें हैं। तो आप अपनी मार्कशीट के पीछे देखिए कौन सा फॉर्मूला लगाया गया है और उस फॉर्मूला को यूज करिए। हर एक यूनिवर्सिटी का अपना एक फॉर्मूला होता है सीजीपीए को परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए। छठी चीज जो मैं आपसे आज कहना चाहूंगा, वैसे तो एंट्रेंस प्रिपरेशन के टाइम पर मैं आपसे कहता था कि जी मास्टर टिप है ये, तो आज मास्टर टिप तो नहीं है, लेकिन एक चीज मैं आपको जरूर कहना चाहूंगा छठे नंबर पर कि जी इतनी ज्यादा चिंता मत लीजिए, अपनी जिंदगी को इतना ज्यादा कॉम्प्लेक्स मत बनाइए, छोटी छोटी बातों के लिए बड़ी बड़ी टेंशन मत लिया कीजिए। कई लोग मुझे लगातार जब से मार्क्स का पोर्टल आया 2-3 दिन से लगातार कॉल्स मैसेजेस आ रहे थे कि सर क्या किया जाए क्या ना किया जाए, कुछ समझ में नहीं आ रहा, कुछ गलत हो जाएगा तो यूनिवर्सिटी ये तो नहीं करेगी, एडमिशन कैंसिल तो नहीं हो जाएगा। तो आप लोगों को मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि अगर यूनिवर्सिटी अपने प्लेटफॉर्म पर क्लियर नहीं है, अगर उसके पार्ट पर कोई गलतियां हैं तो वो आपके एडमिशन को कैंसिल नहीं कर सकती है। चलिए उन्होंने अगर गलतियां की हैं तो आपके पास you have a से कि हाँ जी मेरी जो गलती हुई है वो इस क्लियर इंस्ट्रक्शंस ना देने की वजह से हुई है, तो हमेशा हमेशा आपके पास एक से रहता है, तो इतनी चिंता ना किया कीजिए। लेकिन हाँ चिंता करनी भी चाहिए, ईमेल जरूर कर दीजिएगा ताकि यूनिवर्सिटी इसके लिए कोई अच्छी नोटिफिकेशन निकाल दे, क्लियर नोटिफिकेशन निकाल दे, ताकि आपको ये पता चल जाए कि कैसे कैसे चीजें करनी है। बाकी ये जो पांच छह चीजें मैंने बताई, उम्मीद करता हूं आपके मार्क्स जो भी अपडेट करने की queries हैं उनको लेकर आपके जितने भी डाउट हैं वो क्लियर हो गए होंगे। अब आप लोगों ने स्कोर कार्ड देख लिया है, मार्क्स देख लिया है, इसके अलावा भी कोई आपकी क्वेरी बच जाए तो नीचे कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा, मैं आपके वहां पर क्वेरी सारी क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा। इसके अलावा मैं जो एक चीज कहना चाह रहा था वो ये कि अगली जो मैं वीडियो बनाऊंगा वो आपके लिए स्कोर कार्ड और आपकी कट ऑफ के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो हो सकती है उसके बारे में बनाऊंगा, तो वहां पर आपके जो भी डाउट हो वहां पर भी आप पूछ सकते हैं। कल मिलते हैं उस वीडियो में, आज के लिए इतना ही। भारत माता की जय, जय हिंद।